Good morning students, today we will study chapter 9th of EVS, that is food, food मतलब खाना Look at the pictures, हम पिच्चर को जब देखते हैं, तो ये गर्ल क्या कर रही है? ये खाना खा रही है, what is the girl doing in the picture? गर्ल क्या कर रही है? पिच्चर में खाना खा रही है और खाना खाने को हम बोलते हैं, eating तो यहाँ पे हम लिखेंगे, eating पिच्चर मदर क्या कर रही है? खाना बना रही है मतलब cooking Why do we need food? तो अब हम पढ़ेंगे कि हमें food की जरुद क्यों होती है? हम खाना क्यों खाते हैं? We need food to live हम जीने के लिए खाना खाते हैं It gives us energy to do work Food हमें energy देता है, energy मतलब ताकत देता है कोई भी काम करने के लिए Food keeps us healthy and active Food हमें healthy, healthy मतलब स्वस्थ Active, active मतलब किसी भी काम में busy रहना तो food हमें स्वस्थ बनाता है, healthy बनाता है और active बनाता है, ताकि हम सब काम कर सकें Next is food Give us energy to work and play Food हमें energy देता है, काम करने के लिए और खेलने के लिए जैसे ये लड़का बोल रहा है, ये लड़का क्या कर रहा है, गाना गा रहा है This boy is singing तो गाना गाने के लिए इसको जो energy जो ताकत मिल रही है, वो कहां से आई? Food से Help us grow हमें बढ़ने में, हमारी height बढ़ाने में, बढ़े होने में, food हमारी help करता है Make us strong and healthy हमको strong यानी ताकतवर, healthy यानी स्वस्त बनाता है Help us fight illness and stay fit हमें बीमार होने से बचाता है और fit रखता है Tick the correct sentence and cross out the wrong one अब आपको क्या करना है? Correct sentence पे tick लगाना है और wrong पे cross लगाना है Healthy food makes us sick अच्छा खाना हमें बिमार करता है ये गलत है तो इस पे cross लगाएंगे Food gives us energy to play Food हमें energy यानी ताकत देता है खेलने के लिए Yes Tick करेंगे We can live without food हम food के बिना यानी खाने के बिना जी सकते हैं बिल्कुल नहीं हम नहीं जी सकते हैं तो यहाँ पे cross लगाएंगे Food help us to grow Food हमें बढ़ने में बड़े होने में help करता है Yes तो हम यहाँ पे tick लगाएंगे Okay Thank you